सो इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Exercise 2.2 को। तो सबसे पहले अपने फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास Exercise 2.2 के ये क्वेश्चंस दिए गए हैं। फाइंड फर्स्ट वाला क्वेश्चन है ये, find the zeroes of the following quadratic polynomial. ये हमें क्वाड्रेटिक polynomial कुछ दिए गए हैं, इसमें कहा गया है कि इनके हमें पहले जीरोस निकालने हैं और साथ में and verify the relationship between zeroes and the coefficients of the polynomial. मतलब ये है कि पहले तो हमें जीरो निकालने हैं, फिर उन जीरोस का जो रिलेशन है कोफिशिएंट से, जो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, उसको भी हम वेरीफाई करेंगे, उस रिलेशन को भी। तो सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट से। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है हमारे पास polynomial x square minus two x minus eight, मतलब हमें हमारे पास polynomial p x is equal to x square minus two x minus eight दिया गया है और पूछा गया है कि हमें इसके जीरो निकालने हैं। तो जीरो निकालने के लिए हम करते क्या है, x square minus two x minus eight को हम जीरो के साथ इक्वेट कर देंगे। जैसे हम जीरो के साथ इक्वेट करेंगे तो हम इसको मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड से कर सकते हैं। अब देखिए मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड का पर्पस क्या होता है कि कोई ऐसे दो नंबर चाहिए हमें जिनका सम क्या होना चाहिए, जो इस कोफिशिएंट के बराबर हो, विच इज़ माइनस टू, और उसका प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, उन दोनों नंबर्स का प्रोडक्ट होना चाहिए किसके बराबर, वन और ये माइनस एट, माइनस एट और वन, क्योंकि कांस्टेंट टर्म और यहाँ पर ये जो इसका कोफिशिएंट होता है एक्स स्क्वायर का, इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर। तो ये हो जाएगा one into minus eight which is minus eight, right. तो यहाँ पर ये कितना आ रहा है, ऐसे कौन से दो नंबर हो सकते हैं जिनका सम तो माइनस टू आ रहा है लेकिन प्रोडक्ट माइनस एट आएगा। अगर हम देखें तो यहाँ पर अगर मान लेते हैं फोर और टू ले लेते हैं हम, तो फोर और टू का अगर हम सम करेंगे तो प्रॉब्लम है, लेकिन प्रोडक्ट तो अभी भी एट आएगा, प्लस के एट, माइनस तो एट, एट तो आ नहीं रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पर इसको माइनस फोर ले लेते हैं, इसको टू ले लेते हैं, इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो कितना आएगा, माइनस एट, और इन दोनों का जो सम होगा वो कितना आ जाएगा, अगर माइनस फोर को अगर हम ऐड करें टू के साथ तो ये माइनस टू हो जाएगा, तो इसका मतलब सम भी सही है और साथ में प्रोडक्ट भी। तो हम ये बोल सकते हैं कि इस नंबर को हम ब्रेक कर सकते हैं एक्स स्क्वायर, इसको हम किस में ब्रेक कर देंगे, माइनस का फोर एक्स माइनस फोर और साथ में plus two, plus two x, और यहाँ पर ये कितना हो गया, यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस का एट। तो माइनस फोर एक्स और प्लस टू में हमने इसको ब्रेक कर दिया और ये बाकी का minus eight is equal to zero. अब यहाँ पर हम क्या कॉमन ले सकते हैं, एक्स। अगर हम एक्स कॉमन लेंगे तो ये बचेगा एक्स माइनस फोर। इस केस में हम क्या कॉमन ले सकते हैं, टू कॉमन ले सकते हैं, तो ये बचेगा x minus four which is equal to zero. इस पूरे ही क्वेश्चन के अंदर, इस पूरे केस में हमारे पास एक चीज़ क्लियर है कि एक्स माइनस फोर दोनों में कॉमन आ रहा है, तो हम एक्स माइनस फोर कॉमन ले लेते हैं। जैसे एक्स माइनस फोर कॉमन लेंगे इसमें तो अब बचेगा क्या, यहाँ से तो आ जाएगा एक्स और यहाँ से क्या बचा टू, तो ये हो गया equal to zero. So basically यहाँ पर आंसर कितना आएगा, या तो ये टर्म इसके इक्वल जीरो के इक्वल होनी चाहिए या तो ये वाली टर्म जीरो के इक्वल होगी। सो यहाँ से आंसर क्या आएगा, x is equal to four and then यहाँ से आएगा x is equal to minus two. So हमारे पास जीरोस कितने आ गए, फोर एंड माइनस टू, ये हमारे जीरोज हैं, जीरोज ऑफ द polynomial, ठीक है।
तो ये तो थे हमारे ज़ीरोज़, लेकिन इसके अंदर हमें ये वेरीफाई भी तो करना है कि कोफिशिएंट्स और ज़ीरोज़ दोनों, मतलब जो हमारा relation होता है ना कोफिशिएंट्स और ज़ीरोज़ के बीच में, वो हमें वेरीफाई करके देखना है। तो देखिए इस केस में इस polynomial x, x square minus कितना था, टू एक्स माइनस एट, इसमें हमारे पास अगर हम कोफिशिएंट जनरली मैच करके देखें a x square plus b x plus c से, तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है वन और बी कितना है माइनस टू और सी कितना है माइनस एट, राइट। और यहाँ पर हमें हमारे पास ज़ीरोज़ क्या है, अल्फ़ा की अगर हम वैल्यू लें, एक ज़ीरो तो है, एक ज़ीरो है फोर और एक है माइनस टू, तो अल्फ़ा को ले लेते हैं हम four and beta is minus two, ठीक है। अब हमें करना क्या है कि इसके अंदर ज़ीरोज़ का जो सम होता है वो किसके बराबर होता है, वो होता है माइनस बी बाई ए के इक्वल। तो चलिए करके देखते हैं इसमें कि ये इक्वल आ रहा है कि नहीं। इसकी वैल्यू होगी फोर प्लस माइनस टू हो गया और ये बी कितना है minus of minus two divided by a कितना हो गया वन हो गया। अब देखिए फोर में से टू को माइनस करेंगे तो कितना आएगा टू, और ये माइनस माइनस प्लस हो गया विच इज़ टू। तो यहाँ से क्लियर क्या हो रहा है कि L H S is equal to R H S, मतलब ये तो वेरीफाई हो गया। तो हम ये बोल सकते हैं कि हेंस वेरीफाइड, हेंस वेरीफाइड। तो एक प्रॉपर्टी तो वेरीफाई हो गई सम वाली, जो हमने कहा था ना कि alpha plus beta is equal to minus b by a होता है, ये वाला तो हमारा वेरीफाई हो गया। इसी तरीके से हम दूसरे को भी वेरीफाई करेंगे। अल्फा और बीटा के जो प्रोडक्ट है उसका, उसका जो प्रोडक्ट है वो किसके बराबर होना चाहिए, सी बाई ए के इक्वल। यही तो हमारी प्रॉपर्टी थी। अब देखते हैं कि ये दोनों इक्वल होंगे कि नहीं। यहाँ पर आ रहा था फोर और अल्फा फोर हो गया, बीटा हो गया माइनस टू, सी कितना था माइनस का एट, ए कितना है वन, तो फोर इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस एट, और ये भी माइनस एट। तो यहाँ से भी हम बोल सकते हैं कि L H S is equal to R H S हो गया। तो इसका मतलब ये भी वेरीफाई हो गया। तो ये पार्ट क्लियर हो गया। इसी तरीके से हमें बाकी के क्वेश्चंस को भी करना है। तो सेकंड क्वेश्चन को आप डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट वाला तो पूरा क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें जीरोज़ निकालने हैं, फिर उसके बाद जीरोज़ निकालने के बाद उन जीरोज़ को वेरीफाई भी करना है। एक ज़ीरो को हम क्या करेंगे, एक ज़ीरो को ले लेंगे हम अल्फा, दूसरे वाले ज़ीरो को हम बीटा ले लेंगे, फिर उसके बाद उसको वेरीफाई करके देखते रहेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। हमारे पास यहाँ पर polynomial दिया है, इसका वेरिएबल एस है, तो हम एक काम करते हैं, इस polynomial को लिख लेते हैं इस तरीके से पी एस, क्योंकि वेरिएबल यहाँ पर एस दिया गया है। ये कितना दिया गया है, four S square minus four S, four S square minus four S plus one. अब आप देखिए इसको अगर हमें स्प्लिट करना है, मिडल टर्म स्प्लिटिंग से अगर हम करेंगे तो क्या होना चाहिए, ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका सम होगा माइनस फोर, और ऐसे वो दोनों नंबर चाहिए जिनका प्रोडक्ट कितना होना चाहिए फोर इंटू वन के बराबर, मतलब four into one which is four. तो प्रोडक्ट फोर होना चाहिए और सम माइनस फोर होना चाहिए। ऐसे दो नंबर कौन से हो सकते हैं, minus two and minus two, क्योंकि इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन है वो प्लस फोर आएगा और इन दोनों का जो एडिशन है वो माइनस फोर आएगा। इतना ये पार्ट क्लियर हो गया। तो हम ये बोल सकते हैं कि इसको हम दो पार्ट्स में ब्रेक कर देते हैं, which is minus two S, और यहाँ पर भी कितना हो जाएगा माइनस का टू एस, और ये प्लस वन और ये प्लस का four S square. So basically हम इसको इस तरीके से ले सकते हैं, four S square minus two S minus two S minus plus one is equal to zero.
और यहाँ से कितना आएगा, अगर हम इस पूरे केस में कॉमन ले टू एस तो ये कितना बचेगा, टू एस माइनस वन। इसमें अगर हम कॉमन ले लेते हैं सिर्फ माइनस का वन, तो ये माइनस वन हो गया, ये बचेगा टू एस क्योंकि माइनस तो बाहर आ चुका है, और इसमें से अभी हमने माइनस लिया है तो ये कितना हो जाएगा माइनस वन, क्योंकि यहाँ पर अगर प्लस वन बनाना है तो ये minus one into minus one plus one बन जाएगा। तो इसलिए अगर इधर प्लस था तो अगर मैंने माइनस कॉमन लिया है तो अंदर भी एक माइनस जनरेट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इस पूरी इक्वेशन के अंदर two s minus one common आ सकता है, तो हम ये बोल सकते हैं two s minus one is common, और यहाँ पर बचा कितना टू एस, और यहाँ पर कितना बचा माइनस वन। तो ये हो गया two s minus one and then two s minus one. So ये कितना आया, यहाँ से हम ये बोल सकते हैं टू एस माइनस वन का whole square is equal to zero. तो यहाँ से हमारे पास जो रूट आया है वो आया s is equal to one by two, ठीक है। अब आपको लगेगा कि इसमें तो सिर्फ एक रूट आ रहा है, नहीं, इसमें जो रूट आ रहा है ना वो दिखेगा तो हाँ कि हाँ भाई एक ही रूट आ रहा है, लेकिन उसकी जो वैल्यू रिपीट हो रही है बार बार, मतलब अगर इन दोनों से देखा जाए तो s is equal to one by two है और s is equal to one by two है। जब भी कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर या कोई भी क्वाड्रेटिक polynomial में दो रूट नहीं आते, एक रूट आता है, इसका मतलब वो है कि उस पॉइंट पर वो polynomial ग्राफिकली टच कर रहा होगा। जैसा हम देखते हैं ना ग्राफ में कि ग्राफ इस तरीके से होता है तो ये टच करता हुआ ग्राफ जाता है, तो मतलब ये है कि दोनों रूट एक ही पॉइंट पर आते हैं, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर अल्फा की वैल्यू भी हाफ हो गई और बीटा की वैल्यू भी हाफ हो गई। अब ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पर सिर्फ एक ही रूट माना जाएगा, अल्फा को भी हम हाफ लेंगे, बीटा को भी हाफ लेंगे, उस तरीके से हम सॉल्व करेंगे बाकी की चीज़ों को, तो उससे हम वेरीफाई करेंगे। और देखिए इसको हमने इस तरीके से सॉल्व किया था, डायरेक्टली भी आप देख सकते थे कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, ये देख के पता चल रहा था एक परफेक्ट स्क्वायर है, क्योंकि अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर ये फोर एस स्क्वायर का मतलब क्या है, टू एस का होल स्क्वायर, और ये फोर एस कितना है मतलब माइनस का टू इंटू टू एस, और ये वन कितना है, ये हो जाएगा वन का होल स्क्वायर। तो ये देख के पता चल रहा है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है, तो ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि अगर यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा दिया गया होता, अल्फा प्लस बीटा कितना होना चाहिए, अल्फा प्लस बीटा होना चाहिए माइनस बी बाई ए। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा, अभी हमने देखा था कि अल्फा और बीटा दोनों वन बाई टू हैं, alpha and beta is one by two, और यहाँ पर कोफिशिएंट्स क्या है, फोर फोर एंड वन। तो यहाँ पर ए कितना है प्लस का फोर, बी कितना है माइनस का four and then C is one. तो यहाँ पर ये कितना आ गया alpha plus beta which is one by two plus one by two, और ये बीटा कितना आ गया, बीटा आ गया minus of minus four by one. तो ये alpha plus alpha, I think यहाँ पर beta by A four by four होगा, वन नहीं होगा, मैंने यहाँ पर सी लिख दिया था, एक्चुअली में ए की वैल्यू है फोर। तो यहाँ पर ये कितना आ गया, हाफ प्लस हाफ कितना हो जाएगा, टू अगर हम एलसीएम लेंगे तो ये वन प्लस वन हो गया, और यहाँ पर ये प्लस का फोर ऊपर आ गया और ये माइन ये प्लस का फोर नीचे आ गया, ये माइनस माइनस प्लस फोर हो गया, तो यहाँ पर फोर लिख दिया हमने, और साथ में ये वाला फोर तो था ही। तो ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर ये टू बाय टू और ये हो गया four by four which is one, ये भी कैंसिल आउट हो गया वन, तो one is equal to one which is L H S is equal to R H S.
ये फर्स्ट वाला तो वेरीफाई हो गया, ये फर्स्ट वाला क्लियर हो गया। अब हम सेकंड वाले पार्ट पर आ जाते हैं। Alpha into beta should be equal to c by a. तो अल्फा और बीटा को मल्टीप्लाई करके देखते हैं, हाफ इंटू हाफ, ये किसके इक्वल होना चाहिए, सी बाई ए के। सी कितना है वन और ए कितना है फोर। अब आप देखिए यहाँ पर अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर दोनों वन है, तो वन इंटू वन वन हो जाएगा, डिनोमिनेटर टू, इसमें भी टू, तो ये फोर हो जाएगा, और ये तो वन बाय फोर था ही, तो इसका मतलब ये है कि इसमें भी L H S is equal to R H S आ रहा है। तो यहाँ पर ये भी वेरीफाई हो गया, तो ये दोनों वेरीफाई हो गई। तो इसका मतलब ये है कि ये सेकंड वाला क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें भी हमने जीरोज़ निकाल लिए, इसमें भी निकाल लिए। अब हम आ जाते हैं थर्ड वाले क्वेश्चन पे। थर्ड वाला क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ टफ चीज़ नहीं है, बस ये है कि इन्होंने रीअरेंज करके जानबूझ के दिया है कि अगर कोई गलती करना चाहे तो इसी तरीके से गलती कर सकता है। Six x square minus three minus seven x दिया गया है। अगर आपके इसको इसमें जीरोज़ निकालने तो हम पहले किस किस तरीके से लिखेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर इसको रीअरेंज करके लिख देते हैं, माइनस का seven x and then minus three is equal to zero. Proper तरीके से हमने लिख दिया। अब हमें चाहिए क्या कि ऐसे दो नंबर जिनका सम कितना होना चाहिए इस कोफिशिएंट के equal which is minus seven, और जिनका प्रोडक्ट कितना होना चाहिए, प्रोडक्ट इन दोनों नंबर के इक्वल। इन दोनों का इन दोनों नंबर का अगर आप प्रोडक्ट करके देखेंगे तो कितना आएगा, six into three eighteen, but ये माइनस का था और इस ये प्लस का था, तो इसका मतलब ये माइनस का एटीन होगा, क्योंकि plus six into minus minus three कितना होना चाहिए, माइनस का एटीन। तो ऐसे कौन से दो नंबर है जिसका सम तो आ रहा है सेवन और प्रोडक्ट आता है माइनस एटीन, सॉरी सम आ रहा है माइनस सेवन, तो ये हो जाएगा minus nine and plus two, क्योंकि यही दो नंबर ऐसे हैं जिनका मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आप माइनस एटीन आएगा, जिनको ऐड करोगे तो ये माइनस सेवन आएगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि इस नंबर को अगर हम ब्रेक करें माइनस नाइन एक्स में और प्लस टू में, प्लस टू एक्स में, तो ये बाकी के नंबर क्या हो गए, सिक्स एक्स स्क्वायर और ये माइनस का थ्री इज इक्वल टू कितना होना चाहिए, ज़ीरो। ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। अब इसको अगर आप देखेंगे तो इस वाले केस में हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम थ्री को अगर हम कॉमन ले, क्योंकि दोनों में थ्री भी कॉमन आ रहा है और एक्स भी कॉमन आ रहा है, तो थ्री एक्स को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर बचेगा कितना, अगर यहाँ इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये टू हो जाएगा, एक्स इसमें से अगर एक निकालेंगे आप तो यहाँ पर बचेगा एक्स, और यहाँ पर कितना बचेगा माइनस का एक्स तो पहले ही बाहर आ गया, थ्री अगर इसमें से डिवाइड करेंगे तो ये बचेगा कितना थ्री, और यहाँ पर हमें कॉमन क्या लेना है, कुछ कॉमन ही नहीं आ रहा है तो प्लस वन लिख देते हैं, कॉमन नहीं आ रहा है तो हम वन ही कॉमन ले सकते हैं और कुछ तो ले ही नहीं सकते, तो ये हो गया। अब आप देखिए इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, two x minus three, two x minus three, तो हम ये बोल सकते हैं two x minus three is common, और यहाँ पर कितना आया थ्री एक्स, और यहाँ पर कितना आया plus one, this should be equal to zero. तो हम ये बोल सकते हैं x is equal to three by two and x is equal to minus one by three.
ये है, ये पार्ट क्लियर है। तो इसका मतलब ये है कि एक तो हमारे पास हो गया थ्री बाई टू और एक दूसरा वाला ज़ीरो हो गया माइनस का वन बाई थ्री, राइट। अब हमें वेरीफाई करना है कि अल्फ़ा प्लस बीटा क्या ये माइनस बी बाई ए के इक्वल है कि नहीं है। अब यहाँ पर ए बी और सी क्या थे, अगर हम देखें तो ए की वैल्यू है सिक्स, बी की वैल्यू है कितनी माइनस का सेवन और सी की वैल्यू कितनी है माइनस का थ्री, क्योंकि ये माइनस सेवन माइनस थ्री। तो अगर आप देखें तो अल्फ़ा प्लस बीटा कितना आएगा, यहाँ से अल्फ़ा प्लस बीटा आएगा थ्री बाई टू प्लस ये हो जाएगा माइनस का one by three is equal to minus का बी, मतलब minus of minus seven divided by A मतलब सिक्स। इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाए, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम आएगा सिक्स, तो ये हो गया फिर नाइन और यहाँ पर ये माइनस का आएगा और साथ में ये टू आ जाएगा और ये प्लस का सेवन बाय सिक्स। इसको हम फर्दर सॉल्व करके देखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, नाइन माइनस टू हो गया सेवन बाय सिक्स और ये भी सेवन बाय सिक्स। तो इसका मतलब ये L H S is equal to R H S आ रहा है, मतलब हम इसमें बोल सकते हैं कि left hand side is equal to right hand side, hence this equation is verified. तो ये फर्स्ट वाला पार्ट तो वेरीफाई हो गया। अब सेकंड वाले पार्ट को अगर हमें वेरीफाई करना है तो हम इसको कैसे वेरीफाई करेंगे, तो हम ये बोल सकते हैं कि alpha into beta should be equal to C by A, ठीक है। अब अल्फा और बीटा क्या था, अल्फा और बीटा अभी हमने देखा है ये थ्री बाई टू था और साथ में माइनस का वन बाई थ्री, और सी बाई ए मतलब सी कितना था माइनस का थ्री डिवाइडेड बाई ए, ए कितना है सिक्स, ठीक है। थ्री और इससे कैंसिल आउट करेंगे तो ये बचेगा टू और ये हो गया वन, ठीक है। थ्री और थ्री से कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया माइनस का वन बाई टू और ये भी हो गया माइनस का वन बाई टू, ये आंसर है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर left hand side side is equal to right hand side, तो यहाँ पर ये आंसर आया, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये भी देख लिया कि अगर हम प्रोडक्ट देखेंगे तो वो भी यहाँ पर आ रहा है, वेरीफाई हो रहा है, साथ में जो सम ऑफ रूट्स था वो भी कोफिशिएंट्स के साथ वेरीफाई हो रहा है, राइट। तो अब हम आ जाते हैं फोर्थ वाले क्वेश्चन पे। फोर्थ वाले पार्ट में दिया क्या गया है, यहाँ पर दिया गया है फोर्थ में पी, यहाँ पर वेरिएबल है यू, तो हमने यहाँ पर वेरिएबल ले लिया पी यू, ये फोर यू का स्क्वायर प्लस एट यू, ठीक है। अच्छा ये यहाँ पर इस तरीके से आई थिंक अब ये विजिबल होगा, P U is equal to four U square plus eight U. अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर तो हमारे पास लास्ट वाला कोफिशिएंट तो है ही नहीं, उसको हम जीरो बोल सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, क्या इसमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करने की कोई ज़रूरत है? कई लोग सोचेंगे कि करने की ज़रूरत है, नहीं। देखिए यहाँ पर जब आपके पास तीनों टर्म्स होते तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमारे पास तीन टर्म्स हैं, उनको ब्रेक करके फिर हम प्रॉपर तरीके से सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा ठीक है, क्योंकि तीनों टर्म में एक साथ कुछ कॉमन नहीं लिया जा सकता।
लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें तो दो टर्म है, आराम से कॉमन आ सकता है। जैसे अगर हम इसको ज़ीरो के साथ इक्वेट करके देखें, इसको ज़ीरो के साथ एक बार इक्वेट करके देखिए तो क्या आएगा, यहाँ से मैं फोर यू कॉमन ले सकता हूँ, तो यहाँ पर बचा कितना, u plus two is equal to zero, ठीक है। अब अगर ये टर्म ज़ीरो के इक्वल होगी तो four u is equal to zero, which means u is equal to zero, because four तो ज़ीरो के इक्वल हो नहीं सकता। और यहाँ पर हम क्या देखेंगे, u plus two is equal to zero, तो यहाँ से u plus two is equal to zero आ गया, तो यू कितना आ गया, माइनस का टू। तो यहाँ पर u की वैल्यू कितनी हो गई, ज़ीरो एंड माइनस टू, तो यही हमारे जीरोज हो गए। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर अल्फा हो गया ज़ीरो एंड बीटा हो गया माइनस का टू। ये पार्ट क्लियर हो गया। अब कोफिशिएंट्स देख लेते हैं, ए कितना है फोर, बी कितना है एट, सी कितना है ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि ए बी सी भी हमारे पास है, अल्फा बीटा भी हमारे पास है। तो अल्फा प्लस बीटा को पहले वेरीफाई करके देखते हैं कि क्या ये माइनस के बी बाई ए होगा कि नहीं होगा। तो अल्फा यहाँ पर कितना है, अल्फा है ज़ीरो, प्लस बीटा कितना है माइनस का टू, और यहाँ पर बी कितना है माइनस का एट, और यहाँ बी मतलब एट है, लेकिन हमें हमारे पास सामने माइनस था इसलिए हमने माइनस एट लिखा। तो ये हो गया फोर, ए की जगह फोर, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा टू, बट ये माइनस था तो यहाँ पर हमें माइनस टू लिखना पड़ेगा, और साथ में ये लेफ्ट हैंड साइड पे तो माइनस टू आएगा ही, क्योंकि zero plus minus two minus two होता है। तो ये कितना आ गया, यहाँ पर ये दोनों इक्वल हो गए, so hence L H S is equal to R H S, फिर से वेरीफाई हो गया है। अब हम सम देख लिया है तो प्रोडक्ट भी देख सकते हैं, alpha into beta is equal to C by A के इक्वल होगा कि नहीं, ये देखते हैं, चेक करते हैं। तो alpha into beta zero into minus two, तो यहाँ पर ये कितना हो गया सी बाई ए, सी मतलब ज़ीरो बाई फोर, तो यहाँ से ये zero is equal to zero which is L H S is equal to R H S. अभी भी वेरीफाई हो गया, एल एच एस और आर एच एस वेरीफाई हो गया है, ठीक है। एक और चीज़ है कि कई लोगों के दिमाग में ये भी डाउट आ रहा था कि क्या हमें इसी तरीके से इक्वेशन लिखकर ही वेरीफाई करना है क्या, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अल्फा बीटा को पहले कैलकुलेट करिए which is zero into minus two, फिर यहाँ से ये जीरो आ जाएगा और फिर आप इसको कैलकुलेट करके देखिए सी बाई ए, फिर इन दोनों की जो वैल्यू होगी zero by four is equal to zero. अब आप बोल सकते हैं कि इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू दोनों की इक्वेट करेंगे तो भी आप, आपका आंसर आ रहा है। आप ये बोलेंगे कि ये फर्स्ट इक्वेशन, ये second equation, from equation one and two, यहाँ पर ये हो जाएगा alpha, alpha into beta is equal to C by A, hence verified, that's it. इस तरीके से वेरीफाई हो सकता है। लेकिन ये तरीके में बस ये है कि डायरेक्टली आप हर एक चीज़ को ना, दोनों चीज़ों को एक साथ ही सॉल्व करते हुए चलेंगे, तो ये ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं है और सही तरीका भी है। तो ये पार्ट क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं फिफ्थ वाले पे। इसमें भी देखिए यहाँ पर फिफ्थ वाले में क्या दिया गया है, पहले तो हम वेरिएबल ले लेते हैं polynomial ऑफ टी, क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल ही टी है, टी स्क्वायर, तो ये हो गया टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन।
अब इसमें ये भी, इसमें भी यही चीज़ है कि जैसे लास्ट वाले केस में था सिर्फ दो टर्म थी, तो यहाँ पर भी सिर्फ और सिर्फ दो ही टर्म्स हैं, यहाँ पर सारी टर्म्स नहीं है, यहाँ पर तीन टर्म्स नहीं है। तो आप देखेंगे जब भी हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस कोई भी कांस्टेंट आता था हम उसको क्या लिखते थे, इस तरीके से लिख दीजिए। चलिए मैं यहीं पर करके बताता हूँ आपको। टी स्क्वायर माइनस का हम इसको ऐसा लिख सकते हैं रूट फिफ्टीन का स्क्वायर। किसी भी नंबर को हम ऐसा लिख सकते हैं ना कि रूट ओवर करें फिर बाद में उसके अंदर स्क्वायर कर दें, तो हमने यहाँ पर भी वही किया है, ठीक है। तो अगर हम इसको देखेंगे तो इस तरीके से हमने लिख दिया। अब आपके पास एक फॉर्मूला होगा x square minus a square which is x minus a into x plus a. मतलब अगर किसी को कन्फ्यूजन है इस तरीके से, कई लोग बुक में इस तरीके से पढ़ते हैं, तो इसको भी इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, a square minus b square is equal to a plus b into a minus b. I think अब ये ज़्यादा क्लियर हो रहा होगा। तो ए की जगह हम टी यूज़ कर सकते हैं, बी की जगह हम रूट फिफ्टीन को यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अगर हम ओपन करेंगे तो कितना आएगा, t plus fifty, T, t plus root fifteen and then t in t minus root fifteen. अब हमें ये देखना है कि इसके जीरोस क्या हैं, तो इसको हम जीरो से इक्वेट कर देते हैं। तो यहाँ से ये आएगा t plus root fifteen into t minus root fifteen is equal to zero. तो यहाँ से ये कितना आया, ये आ जाएगा minus root fifteen and then plus root fifteen. ये आंसर आ गया। तो हम ये बोल सकते हैं कि एक अल्फा हो गया हमारे पास और साथ में एक बीटा हो गया, और साथ में हमारे पास कोफिशिएंट्स क्या हैं, ए का कोफिशिएंट कितना हो गया, ए है हमारे पास वन, बी कितना है। अब इस केस के अंदर टी स्क्वायर माइनस कितना था, फिफ्टीन था, मतलब यहाँ पर अगर आप देखें तो t square plus zero t minus fifteen बोल सकते हैं हम, क्योंकि इसमें टी वाला एलिमेंट था ही नहीं, तो उसका कोफिशिएंट हम जीरो मान के चल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि ए की वैल्यू तो वन हो गई क्योंकि इसका कोफिशिएंट वन हो गया, इसका कोफिशिएंट कितना हो जाएगा जीरो, और बाकी लास्ट में जो थर्ड वाला क्वेश्चन था, कोफिशिएंट था, वो कितना हो जाएगा माइनस का, अ, फिफ्टीन। तो इसका मतलब ये हो गया कि अल्फा प्लस बीटा, अब हम वेरीफाई करके देखते हैं कि माइनस बी बाई ए आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अगर आप alpha plus beta is equal to minus b by a लिख कर देखेंगे तो कितना आता है, तो यहाँ पर इन दोनों को देखते हैं, minus root fifteen plus root fifteen, और यहाँ पर बी कितना है, बी है ज़ीरो और ए कितना है वन, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे बिकॉज माइनस और प्लस कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो ये ज़ीरो हो गया। राइट हैंड साइड पे भी ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि माइनस ज़ीरो लें या प्लस ज़ीरो लें तो ज़ीरो तो ज़ीरो रहेगा। तो ये लेफ्ट हैंड साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हो गए, हेंस दिस आर वेरीफाइड. तो ये वेरीफाइड, वेरीफाई हो गया, ये तो हमने वेरीफाई कर लिया। अब नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं, alpha into beta is equal to क्या होगा, सी बाई ए, ठीक है। अब alpha into beta c by a के इक्वल है, तो हम यहाँ पर देखते हैं कि ये इक्वल होगा कि नहीं होगा। तो पहले देखते हैं ये अल्फा कितना है, माइनस का रूट फिफ्टीन, और ये बीटा कितना है, रूट ओवर फिफ्टीन, और सी कितना है, माइनस का फिफ्टीन बाई ए कितना है, वन। इन दोनों का अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना होगा, माइनस बाहर आ गया, ये रूट फिफ्टीन का क्या हो जाएगा स्क्वायर, और ये माइनस माइनस फिफ्टीन है।
तो ये यहाँ पर कितना आएगा, माइनस का फिफ्टीन, बिकॉज रूट का स्क्वायर कर देंगे तो फिर यहाँ पर वो टर्म आ जाएगा, ठीक है। Root over any sum any numbers का, किसी भी नंबर का स्क्वायर करेंगे आप तो यहाँ पर ये वही नंबर आएगा ना, ठीक है। तो हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि इसका स्क्वायर हो गया तो ये फिफ्टीन, फिफ्टीन हो गया, और ये माइनस का फिफ्टीन तो पहले से था ही। तो यहाँ पर L H S is equal to R H S हो गया, hence this is also verified. तो ये दोनों हमारे पास जो इक्वेशन जो फार्मूले थे वो दोनों वेरीफाई हो चुके हैं, ठीक है। ये प्रॉपर्टी भी ये एक तरीके से आइडेंटिटी वेरीफाई कर ली हमने, तो ये भी हो गया, ये क्वेश्चन भी हो गया और ये भी हो गया। अब लास्ट वाले पे आ जाते हैं। लास्ट वाले में क्या दिया गया है, सिक्स में दिया गया है polynomial x is equal to three x square minus x minus four. अब हमें क्या करना है कि इसका ज़ीरो निकालना है, तो फिर हम वही करेंगे three x square minus x minus four is equal to zero. अब वही चीज़ है कि अगर आपके पास यहाँ पर मिडल टर्म को स्प्लिट करना है, मिडल टर्म को स्प्लिट करने के लिए क्या करेंगे हम, सम कितना होना चाहिए इसके कोफिशिएंट के इक्वल। इसका कोफिशिएंट कुछ लिखा हुआ तो है नहीं, तो इसका मतलब इसका कोफिशिएंट वन होगा, लेकिन यहाँ माइनस साइन भी था तो इसलिए माइनस वन लिखिएगा, ठीक है। और प्रोडक्ट क्या होना चाहिए उन दोनों नंबर का, वो इन दोनों का प्रोडक्ट के बराबर होना चाहिए, which is three into four twelve, लेकिन यहाँ माइनस का भी है तो ये माइनस का ट्वेल्व, ठीक है। तो ऐसे कौन से दो नंबर है जिनका मल्टीप्लिकेशन माइनस ट्वेल्व है लेकिन सम माइनस फोर है, तो ऐसे फोर और थ्री का तो मल्टीप्लिकेशन ट्वेल्व आता है, लेकिन इनमें से एक माइनस होना चाहिए एक प्लस होना चाहिए, तभी जाकर ये नेगेटिव आएगा प्रोडक्ट। तो हम इसको माइनस ले लेते हैं, क्यों? क्योंकि अगर हम थ्री को माइनस ले लेंगे तो ये पॉजिटिव वाला बड़ा हो जाएगा, लेकिन सम तो इसका नेगेटिव आना चाहिए, तो इसलिए बड़ा वाला नंबर हम नेगेटिव ले लेते हैं। तो माइनस फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा उसका सम, माइनस वन। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि अगर हम इसको ब्रेक करें तो ये माइनस का फोर एक्स प्लस का थ्री एक्स और ये minus four is equal to zero है। इसमें से हम एक्स को कॉमन ले सकते हैं, तो ये बचा कितना, थ्री एक्स माइनस फोर। इसमें से हम किसको कॉमन लेंगे, कुछ नहीं बचा तो यहाँ पर हम वन को कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो गया three x minus four is equal to zero. तो यहाँ से कितना आया, थ्री एक्स माइनस फोर, इसको कॉमन ले लिया और यहाँ पर कितना आ गया एक्स प्लस वन, ये हो गया जीरो के इक्वल। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, three x minus four is equal to zero and then x plus one is equal to zero. So यहाँ से कितना आया, x is equal to minus one and then x is equal to four by three. तो यहाँ से हमारे पास दो रूट्स आ चुके हैं, एक फोर बाई थ्री और एक minus one. So we can say alpha is equal to four by three and beta is equal to minus का वन। लेकिन अभी हमने देखा था कि यहाँ पर कोफिशिएंट्स भी हमारे पास थे, वो कितने थे, ए की वैल्यू कितनी होगी थ्री के इक्वल, और बी की वैल्यू कितनी होगी, बी होगा माइनस वन के इक्वल, और सी कितना होगा माइनस फोर के इक्वल। तो हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं ना कि अल्फा प्लस बीटा कितना होना चाहिए, alpha plus beta minus b by a के इक्वल होना चाहिए। चलिए वेरीफाई करके देखेंगे इसको। और साथ में हमें ये भी पता होना चाहिए कि अल्फा इंटू बीटा क्या सी बाई ए के इक्वल आ रहा है कि नहीं। अगर आ रहा है तो मतलब वेरीफाई हो जाएगा, वेरीफाई अगर हो गया तो इसका मतलब ये जो हमने आंसर निकाला है वो सही है। तो अल्फा प्लस बीटा वो कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री और ये माइनस का one is equal to minus, यहाँ पर ये बी कितना हो गया माइनस वन बाई थ्री, तो ये कितना हो गया फोर माइनस थ्री, क्योंकि इसका नीचे डिनोमिनेटर में वन मान सकते हैं, अगर सिर्फ वन लिखा हुआ है, कुछ भी डिनोमिनेटर में नहीं दिया गया तो हम वन वन मान, मान सकते हैं। तो इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, थ्री और वन का थ्री हो जाएगा। तो एलसीएम लेने के बाद यहाँ पर ये फोर माइनस थ्री भी हो गया और ये माइनस माइनस प्लस हो गया और ये थ्री हो गया। तो यहाँ पर ये कितना आएगा, फोर माइनस थ्री कितना, वन हो जाएगा, और यहाँ पर ये थ्री हो गया which is one by three. तो यहाँ पर तो आ गया L H S is equal to R H S, ये पार्ट क्लियर है। अब नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं कि ये इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन है वो कितना होगा, four by three multiplied by minus one is equal to C कितना है, माइनस का फोर, ए कितना है थ्री। फोर बाय थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये, ये भी हो गया माइनस फोर बाय थ्री और ये भी हो गया माइनस फोर बाय थ्री। तो हम बोल सकते हैं L H S is equal to R H S, ये हो गया, ठीक है। तो हमारा ये पार्ट भी कंप्लीट हो गया है, ये भी कंप्लीट हो गया। अब आप देखिए कि इसमें ये पूछा क्यों गया, ये रीज़न क्या है कि हमें इसके बीच का जो रिलेशनशिप है उसको वेरीफाई करना है। उसका फ़ायदा क्या है, बार बार तो वेरीफाई करते करते वो एक तरीके से टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस ही है। लेकिन एक्चुअली में जो क्वेश्चन देने वाला था वो ये जान ये जानबूझ के इस तरीके से उसने दिया था ताकि आप एक तरीके से ऑब्जर्व कर पाएँ कि अगर कभी भी आपका ज़ीरोज़ जो है वो गलत आएंगे तो वेरिफिकेशन के टाइम पे आपके साथ प्रॉब्लम होगी। तो वेरीफाई करने से ये आपको क्लियर हो जाएगा कि आपने जो ज़ीरोज़ निकाले हैं ना वो सही निकाले हैं, मतलब आपका आंसर सही आया है, इसलिए ये कहा जाता है वेरीफाई करने के लिए। तो ये पार्ट क्लियर हो गया कि हम वेरीफाई क्यों करते हैं। तो चलिए ये पार्ट अगर क्लियर हो गया है तो अब हम नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पे। इस क्वेश्चन के अंदर दिया क्या गया है, find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and product of its zeros respectively. मतलब क्या कहा गया है कि हमारे पास दो नंबर्स दिए गए हैं और पहला वाला सम है, क्योंकि देखो रेस्पेक्टिवली बोला इन्होंने कि पहला सम है दूसरा प्रोडक्ट प्रोडक्ट है, और किसका, sum of zeros product of zeros. तो मतलब ये है कि फर्स्ट क्वेश्चन के हिसाब से हमारे पास सम ऑफ जीरोस मतलब अल्फा प्लस बीटा कितना दिया होना चाहिए, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है वन बाय फोर, तो ये वन बाय फोर हो जाएगा। और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की वैल्यू कितनी होगी, ये हो जाएगा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ये माइनस का वन, तो ये माइनस वन, ठीक है। तो अब देखिए अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, अगर हमारे पास मान लीजिए ये इक्वेशन है A x square plus B x plus C is equal to zero, यही है is equal to zero, right. अब इस इक्वेशन के अंदर हमें ए बी सी तो नहीं पता है, लेकिन ये चीज़ हमें पता है, तो इससे हमें एक कंक्लूजन निकल सकता है कि अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस का बी बाई ए। तो हम ये बोल सकते हैं ना कि यहाँ पर minus b by a is equal to alpha plus beta which is one by four minus b by a. तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि बी की वैल्यू कितनी होगी, बी की वैल्यू हो जाएगी, ए को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ पर ये माइनस ए बाई फोर, ये आ गया बी। यहीं से हम ये भी बोल सकते हैं कि अल्फा अल्फा इंटू बीटा कितना होना चाहिए, सी बाई ए। तो यहाँ से c by a is equal to alpha into beta which is minus one, c by a, तो सी की वैल्यू कितनी होगी, माइनस का ए।
अब हमें करना क्या है, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू, सी और बी की वैल्यू दोनों को रिप्लेस करना है इस polynomial में, जनरल polynomial में। तो यहाँ पर ही हो गया ए एक्स स्क्वायर प्लस, अब इसको जीरो के साथ इक्वेट करने की जरूरत नहीं है, अभी तो ये polynomial बनाना है ना हमें, तो हम इसको एज इट इज़ रख देते हैं, ठीक है। तो ए एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर ये कितना आएगा, आ, ये हो जाएगा बी एक्स, बी मतलब बी की वैल्यू है माइनस का ए बाय फोर, ये अभी हमने निकाला था, इंटू एक्स प्लस सी कितना होगा माइनस का ए। अब यहाँ से देखिए ये आया ए एक्स स्क्वायर माइनस का a by four x minus का ए। अब आप खुद सोचिए कि अगर आप इसको ज़ीरो के साथ इक्वेट करके देखते, इसको अगर आप ज़ीरो के साथ इक्वेट कर लेते पूरे polynomial को, तो इसमें जो ए है वो कॉमन आ जाता, ठीक है, ए कॉमन आ जाता। आप सोचिए कि यहाँ पर ये कॉमन आता है ए और ये polynomial बनता है x square minus one by four x minus one is equal to zero. तो यहाँ पर ए की कुछ भी वैल्यू होती कोई फर्क नहीं पड़ता जीरोस पे, zeroes ऑफ द polynomial और polynomial पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो इसलिए हम एक्स की कोई सी भी वैल्यू यहाँ ले सकते हैं। अगर आप ए की वैल्यू लेना चाहें वन तो वन ले लीजिए, टू लेना चाहें तो टू ले लीजिए, लेकिन हमारी जो कोशिश रहती है वो ये रहती है कि हम ए की वो वैल्यू लें जिसकी वजह से हमारे जितने भी आ, मतलब जितने भी कोफिशिएंट्स आ रहे हैं ना, वो हमेशा इस तरीके के आए कि सिर्फ एक सिर्फ इंटीजर की फॉर्म में, ज़्यादा कोई फ्रैक्शन की फॉर्म में ना आए। जैसे अब यहाँ पर आप देखिए कि ये फ्रैक्शन वाला प्रॉब्लम ये फोर ही क्रिएट कर रहा है, तो हम ए को यहाँ पर ले लेते हैं फोर। अगर फोर ले लेंगे तो फ़ायदा क्या होगा, अगर यहाँ पर हम इस तरीके से लिखते हैं if a is equal to four then the whole polynomial is p x is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा four into x square minus four by four into x minus four. तो ये कैंसिल आउट हो गया, वन हो गया, यहाँ से कितना हो गया four x square minus x minus four, ये आ गया पी एक्स, ये हो गया, ये आंसर है। तो ये पार्ट क्लियर हो गया कि किस तरीके से अगर हमारे पास zeroes ऑफ द polynomial दिए जाएंगे तो हमें उसको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब हम सेकंड वाले पे आ जाते हैं। इसी तरीके से इसमें भी छह क्वेश्चन दिए गए हैं। सेकंड वाले में क्या है, सेकंड वाले में सम ऑफ रूट्स कितना दे, दिया गया है, हाँ यहाँ पे सेकंड वाले में सम ऑफ रूट्स है रूट टू, रूट टू और ये प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है वन बाय थ्री, ठीक है। अब वही है कि हमारे पास ये सेकंड वाला पार्ट आ गया और हमारे पास जो polynomial होगा वो क्या होगा, p x is equal to a x square plus b x plus c, ठीक है। अब हम अल्फा प्लस बीटा को क्या बोलते हैं, माइनस का बी बाई ए।
जो कि अल्फ़ा प्लस बीटा के इक्वल रहता है। तो इसका मतलब ये है कि ये रूट टू के इक्वल होगा माइनस बी बाई ए। तो बी की वैल्यू कितनी होगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो a into root two, but minus b इधर ले आते हैं तो ये माइनस का ए इंटू रूट टू हो गया, ठीक है। अब इसके साथ साथ हम ये भी बोल सकते हैं कि ये प्रोडक्ट क्या होता है, सी बाई ए के इक्वल होता है, c by a is equal to a alpha into beta, ठीक है। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं c by a is equal to alpha into beta कितना था, one by three. Cross multiply करके देखते हैं तो यहाँ पर ये आ जाएगा ए बाई थ्री सी की वैल्यू। सी और ए की वैल्यू दोनों को रिप्लेस करके देखते हैं polynomial में। तो यहाँ पर कितना आएगा, polynomial p x is equal to, यहाँ पर ये हो जाएगा ए एक्स स्क्वायर और यहाँ पर ये बीटा की जगह क्या हो जाना, बी की जगह क्या हो जाना चाहिए, माइनस का ए रूट टू एक्स, और ये सी की जगह हो जाएगा ए बाई थ्री। अब हमारा पर्पस क्या है, हम कोशिश ये करेंगे कि फ्रैक्शन की फॉर्म में ना बने, फ्रैक्शन की फॉर्म में ना बने, इसलिए हमने क्या करा, ए को थ्री ले लिया, वरना ए की कोई भी वैल्यू लीजिए आंसर सही आएगा, सही माना भी जाएगा। If a is equal to three then, then the value of the polynomial is p x is equal to, यहाँ पर ये हो जाएगा three x square minus three root two into x, और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा प्लस थ्री बाई थ्री, ये कैंसिल आउट होकर वन बचा। यहाँ पर ये आंसर कितना आ गया, three x square minus three root two x plus one. ये आ गया हमारा polynomial. ये पार्ट क्लियर हो गया कि किस तरीके से polynomial को निकालना है। अब हम नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं। अब देखिए इसी के अंदर हम इसको भी इस तरीके से निकाल सकते हैं। सेकंड पार्ट भी हो गया। थर्ड वाले पार्ट में क्या दिया गया है, sum of zeroes is, sum दिया गया है जीरो और प्रोडक्ट क्या दिया गया है, अल्फा इंटू बीटा कितना होना चाहिए, अल्फा इंटू बीटा होना चाहिए रूट फाइव इसके इक्वल, ठीक है। तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन, थर्ड क्वेश्चन। तो देखिए सम ऑफ जीरोज मतलब ये कितना हो गया, माइनस का बी बाई ए के equal, which is alpha plus beta. तो यहाँ से कितना आ जाएगा, zeroes minus b by a, तो यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो, और प्रोडक्ट क्या है, सी बाई ए, तो यहाँ से c by a is equal to कितना हो गया, रूट फाइव। तो हम ये बोल सकते हैं कि सी की वैल्यू कितनी हो गई, ए रूट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि अगर हमारे पास polynomial p x is equal to a x square plus b x plus c के फॉर्म में था, तो हम ए तो ये एज इट इज़ रखेंगे, बी की वैल्यू क्या है जीरो कर देंगे, और यहाँ पर सी की वैल्यू क्या है ए रूट, ए रूट फाइव। तो यहाँ पर ये आ गया ए एक्स स्क्वायर, ये तो ज़ीरो था, प्लस ये ए रूट फाइव। तो हम ए की वैल्यू वन ले लेते हैं, ए की वैल्यू, क्योंकि अब यहाँ पर कोई एज सच कोई प्रॉब्लम तो आ नहीं रही अगर हम ए वन लेंगे तो भी। तो if a is equal to one then the value of the polynomial is p x is equal to x square plus one into root five कितना होगा, रूट फाइव। सो यहाँ पर ये इतना आ गया, दैट्स इट, ये आंसर आ गया। क्लियर है? तो ये तो डायरेक्ट था, ठीक है। फिफ्थ वाला भी बढ़िया है, फिफ्थ वाला भी डायरेक्ट, मतलब फिफ्थ नहीं फोर्थ वाला, फोर्थ वाले बड़ा इंटरेस्टिंग है, फोर्थ वाले को भी आप डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो।
ऑल दे देख के पता चल रहा है क्या आंसर आना चाहिए, चलिए फिर भी सॉल्व करके देखते हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या होगा कि अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया, वन, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है कि इसका कोफिशिएंट का जो सम है वो भी वन होगा और प्रोडक्ट जो जीरोस का सम है वो भी वन होगा और प्रोडक्ट भी वन होगा। तो अल्फा इंटू बीटा भी वन हो गया, अल्फा प्लस बीटा भी वन हो गया। तो इसको हम बोल सकते हैं कि माइनस बी बाई ए के इक्वल होगा। तो इसका मतलब ये कि बी कितना होना चाहिए, माइनस ए के इक्वल, और यहाँ से हम बोल सकते हैं कि ये सी बाई ए के इक्वल होगा which is alpha into beta. तो सी बाई ए की वैल्यू कितनी होगी, ए के equal, which is c is equal to a. तो यहाँ से सी ए के इक्वल आ गया और ये beta b is equal to minus a के इक्वल। तो अब हम यहाँ से अगर polynomial ले लेते हैं a x square plus b x plus c, तो कितना होगा, ए की वैल्यू हो गई हमारे पास, अच्छा ए की वैल्यू अभी हमने नहीं ली है, तो ये बी, बीटा कितना हो गया, माइनस का ए एक्स प्लस सी कितना हो गया ए। अब यहाँ से हम बोल सकते हैं if x is equal to x नहीं sorry a is equal to one, then p x is equal to यहाँ पर ही हो जाएगा one into x square minus one into x plus one, ठीक है। आई थिंक इसके अंदर माइनस यहाँ पर ये वन आया, अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, इस ये भी आ गया वन, तो ये भी वन आ गया, ये भी वन आ गया, ये भी वन आ गया। सो ये कितना आ गया, x square minus x plus one, ये आंसर आ रहा है। आई थिंक यही आंसर आएगा क्या? अच्छा हाँ, सम दिया था ना, ओके ओके, मैं सोच रहा था कि सेपरेट मतलब दोनों वैल्यूज़ इसमें। हाँ एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, ये इस क्वेश्चन में ना एक गलती बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स करते भी हैं कि वो क्या सोचेंगे, जैसा मैं भी अभी ये चीज़ दिमाग में लगाने वाला था कि मैंने सोचा ये अल्फ़ा है ये बीटा है, जबकि एक्चुअली में ये सम है और ये प्रोडक्ट है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये सम और प्रोडक्ट का और अल्फ़ा और बीटा का कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है। कई लोग सोचेंगे अच्छा ये तो अल्फ़ा और बीटा दोनों सेम है, तो मतलब एक ऐसा इक्वेशन आएगी जिसके अंदर हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, बट वो नहीं है। अगर रूट सेम होते तो बात अलग थी, यहाँ तो सम और प्रोडक्ट सेम है, ठीक है। तो ये आंसर आएगा। इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पर हम फिफ्थ वाले क्वेश्चन में आ जाते हैं। फिफ्थ वाले क्वेश्चन में हमारे पास सम कितना दिया गया है, माइनस का one by four, minus one by four, ठीक है। यहाँ पर minus one by four, product कितना दिया गया है, वन बाय फोर। अब ये भी रूट्स इक्वल नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये सम और प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड इक्वल है, एक का तो माइनस है एक का पॉजिटिव है, लेकिन मैग्नीट्यूड दोनों का इक्वल है, लेकिन वो भी sum of roots not individual roots. Last वाले केस में भी ये इंडिविजुअल रूट्स नहीं थे, बस यही मैं बताना चाह रहा हूँ, ये दोनों सेपरेट चीज़ें थी, ये सम था ये प्रोडक्ट था। कहीं बस ये गलती नहीं करना है कि अगर किसी ने लिखा अल्फा is equal to one और बीटा is equal to one तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर alpha plus beta is equal to one है और ये alpha into beta is equal to one है, ठीक है। अब इसमें भी क्या होगा, ये minus b by a is equal to alpha plus beta, तो यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आ रही थी, तो ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हो जाएगी माइनस का वन बाय फोर और ये minus b by a, minus से माइनस कैंसिल आउट हो गया, B कितना हो गया ए बाय फोर, और यहाँ से अल्फा इंटू बीटा मतलब कितना होता है, ये सी बाय ए हो जाएगा, इज इक्वल टू कितना हो गया वन बाय फोर। तो यहाँ से सी की वैल्यू कितनी है ए बाय फोर। तो ये polynomial p x is equal to a x square plus b x plus c, ये हो गया। A x square plus b की वैल्यू कितनी है a by four into x plus c की वैल्यू है ए बाय फोर। अब देखिए यहाँ पर दोनों केसेस में हमारे पास यहाँ डिनोमिनेटर में फोर आ रहा है। अगर हम ए की value if a is equal to four, अगर हम ए की वैल्यू फोर ले लेते हैं तो पी एक्स कितना आएगा, पी एक्स आ जाएगा four x square plus four by four x plus four by four. तो फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना आ गया four x square plus x plus one. तो यहाँ पर ये पी एक्स की वैल्यू इतनी आ गई, ये आंसर है। ठीक है, तो इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं कि ये भी हमारा पार्ट क्लियर हो गया फिफ्थ वाला। फिफ्थ वाले में बस हमने क्या है कि ए की कौन सी वैल्यू ली है, फोर ली है, ताकि हमारा प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन आए। और ये ध्यान रखिएगा, सब कई लोगों का ना डिफरेंट डिफरेंट आंसर आ सकता है, जैसे जैसे आप ए की वैल्यू लेंगे वैसे वैसे आपका आंसर डिफर करता चला जाएगा। बस आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। किसी ने अगर ए की वैल्यू वन ली होगी तो उसका आंसर वन के हिसाब से आएगा, अगर किसी ने ए की वैल्यू वन ली होगी तो उसका आंसर आएगा p x is equal to कितना, यहाँ पर one x square plus one by four x plus one by four. तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका आंसर गलत है या उसका आंसर गलत है, दोनों इंसानों का आंसर सेम है, सिर्फ और सिर्फ ए की वैल्यू डिफर थी, जिस डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पे लिया है उसी के हिसाब से आंसर आया है, तो दोनों का आंसर सही है। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम लास्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अच्छा, ये भी कई लोगों का डाउट आता है कि भाई यहाँ पर दो अलग-अलग टाइप के आंसर आ रहे हैं तो ये सही कैसे हो गए? क्योंकि देखिए जब आप इसको ज़ीरो से इक्वेट करके देखेंगे तो दोनों के ज़ीरो सेम आएंगे, इसलिए सही हो गए। इसका मतलब ये है कि इस केस के अंदर एक से ज़्यादा पॉसिबल वैल्यूज़ आ सकती हैं polynomial की, बस वो डिपेंड करता है कि polynomial का कोफिशिएंट जो है, जो हमारे पास कांस्टेंट है, वो उनकी वैल्यू हमने कैसे ली है। ठीक है, क्योंकि उनका तो हमें सिर्फ रेशो दिया गया था, वैल्यू थोड़ी ना दी, दी थी। जब रेशो दिया गया है तो उस रेशो के हिसाब से हमने निकाला polynomial, फिक्स वैल्यू के हिसाब से नहीं। तो अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, पार्ट नंबर सिक्स पे। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा कि अगर हमारे पास सम कितना दिया गया है फोर और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स कितना दिया गया है वन, प्लस का वन। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का b by a is equal to कितना होना चाहिए alpha plus beta which is four. तो ये हो गया b is equal to minus का a into four which is minus four a. तो इसको प्रॉपर तरीके से हम लिखे तो माइनस फोर इंटू ए हो गया। ठीक है, तो ये और ये कितना हो जाएगा alpha into beta is equal to c by a which is equal to alpha into beta, alpha into beta मतलब वन, तो ये सी की वैल्यू हो जाएगी ए। तो हम बोल सकते हैं कि p x is equal to a x square plus b x plus c.
ये तो ए एज इट इज़ रह गया, बी कितना हो जाएगा माइनस का four a into x plus c कितना हो जाएगा ए। तो हम ये बोल सकते हैं कि अगर हमने ए की वैल्यू वन ली, वन लेने से कोई प्रॉब्लम तो आएगी नहीं, तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि पी एक्स is to कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा माइनस का फोर इंटू एक्स प्लस ये वन, ये हमारे पास फाइनल आंसर आ गया। ठीक है, ये हमारा polynomial आ गया। अब कोई अगर ए की वैल्यू टू लेना चाहे तो अगर if a is equal to two then p x must be equal to two x square minus eight x और ये प्लस टू, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आपको इसी वैल्यू ले लीजिए ए की और उसी, उसी हिसाब से आपका आंसर आ जाएगा। तो आई, आई होप आपको ये एक्सरसाइज पूरी क्लियर हो गई होगी, सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में बाकी सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, जो कि हमारा जो भी चीज़ हमारी, हमारी बची हैं और दो एक्सरसाइज और बची हैं उनको भी हम कवर करेंगे।